क्रिप्टो ने मचाई तबाही, जानिए क्यों bitcoin, dogecoin, ethereum हुए धड़ाम, निवेशकों को हुआ कितना नुकसान। जी हाँ, पिछले कारोबारी दिन bitcoin के साथ ethereum, बाइनेंस कॉइन और dogecoin धड़ाम हो गए हैं। चीन की एक धमकी से और एलन मस्क के रुख से इसमें गिरावट आई है। बुधवार को क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने वालों को एक बड़ा झटका लगा। दुनिया की सबसे बड़ी और लोकप्रिय cryptocurrency bitcoin के साथ ethereum, बाइनेंस कॉइन और dogecoin भी धड़ाम हो गए, जिससे निवेशकों को 500 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान हुआ। रॉयटर्स के मुताबिक बीते दिन एक समय पर क्रिप्टो करेंसी बाजार का बाजार पूंजीकरण 10 खरब डॉलर के करीब हो गया था। हालाँकि बाजार अब संभला है। बुधवार को bitcoin करीब तीस फीसदी गिरकर तीस हजार छह सौ इक्यासी डॉलर तक पहुँच गया था, जो इस साल जनवरी के बाद का न्यूनतम स्तर है। bitcoin के शिखर स्तर चौंसठ हजार आठ सौ डॉलर से तुलना करें तो यह करीब पचपन फीसदी नीचे है। ethereum अपने शिखर स्तर चार हजार तीन सौ बासठ डॉलर से करीब छत्तीस फीसदी नीचे यानी दो हज़ार आठ सौ पचास डॉलर पर पहुंचा। dogecoin zero point three four dollar तक गिरा। यह इसके उच्चतम स्तर से पचपन फीसदी कम है। बाइनेंस कॉइन में भी करीब तीस फीसदी की गिरावट आई। हालाँकि आज bitcoin थोड़ा संभला है। यह सैंतीस हज़ार दो सौ के करीब व्यापार कर रहा है। दरअसल चीन की एक धमकी से आई है ये गिरावट। चीन के सरकारी bank People's Bank of China के आधिकारिक वीचैट अकाउंट पर जारी नोटिस में कहा गया है कि वर्चुअल करेंसी को बाजार में इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि यह रियल करेंसी नहीं है। मालूम हो कि चीन ने साल 2017 से ही वर्चुअल करेंसी पर बैन लगा रखा है। मंगलवार रात इस खबर के बाद ही bitcoin में भारी गिरावट आई है। इसके अतिरिक्त टेस्ला के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ एलन मस्क के रुख से भी bitcoin में गिरावट आई है। तीन महीने के भीतर एलन मस्क ने अपना फैसला बदलते हुए कहा कि टेस्ला कंपनी अब bitcoin में भुगतान नहीं लेगी। उन्होंने जलवायु चिंताओं के कारण bitcoin लेने से इनकार किया। मस्क ने कहा कि क्रिप्टो करेंसी का आइडिया बहुत ही शानदार और इसका भविष्य भी काफ़ी उज्जवल है, लेकिन इसका हमारे पर्यावरण पर बहुत ही बुरा असर हो रहा है। उन्होंने कहा कि टेस्ला bitcoin में कार नहीं बेचेगी।